तो HDFC bank India का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है, जहाँ पे बहुत सारे लोग अपना Savings account ओपन कराते हैं और आप भी अपना अकाउंट HDFC में ओपन कराना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे कितने features आपको मिलते हैं, किस चीज़ के कितने चार्जेस आपको लगते हैं और यहाँ पे बैलेंस कितना मेंटेन करना होता है और फिर आपको यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन कराना चाहिए या नहीं। सारी चीज़ें हम बहुत सिंपल तरीके से समझने वाले हैं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने लिख के रखी हुई है और उसके अंदर भी जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने हाईलाइट किया हुआ है। अभी हम स्क्रीन पे देख के समझेंगे तो हमें चीज़ें बेहतर तरीके से समझ आएंगी। सबसे पहले देखो, HDFC bank regular savings account यहाँ पे है। सबसे पहला पॉइंट मैंने लिखा हुआ है मिनिमम मंथली एवरेज बैलेंस, मतलब कि जब आप अपना अकाउंट ओपन करा लोगे तो आपको कितना बैलेंस अपने अकाउंट में रखना पड़ेगा मंथली। तो यहाँ पे देखो, मेट्रो और अर्बन ब्रांचेज जो है वहाँ पे आपको टेन थाउजेंड यानी कि दस हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा, या फिर एक और ऑप्शन आपके सामने है कि या तो आप दस हज़ार मेंटेन करो या एक लाख रुपए की एफडी मिनिमम एक साल के लिए आपको करानी पड़ेगी। सेमी अर्बन जो ब्रांचेज हैं वहाँ पे आपको पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करके चलना पड़ेगा, या फिर आपको पचास हज़ार रुपये की एफडी एक साल के लिए करानी पड़ेगी। अब यहाँ पे लिखा है A Q B for rural. अब ये ए क्यू बी क्या है? ए क्यू बी मतलब है average quarterly balance. Rural branches में एक महीने नहीं तीन महीने में आपको मेंटेन करना पड़ेगा कितना, ढाई हज़ार रुपये, या फिर आप पच्चीस हज़ार रुपये की एफडी एक साल के लिए आपको करानी पड़ेगी। अब यहाँ पे देखो, तीनों में अलग-अलग बैलेंस आपको मेंटेन करना होगा, लेकिन एक सवाल आता है कि भाई आपको नहीं पता कि आपके आसपास में जो ब्रांच है उसमें कितना बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा, मतलब कि वो सेमी अर्बन में आती है, रूरल में आती है कि मेट्रो में आती है, आपको नहीं पता है, तो वो कैसे पता करोगे? उसके दो तरीके हैं। आप गूगल पे सर्च करो, आपकी जो ब्रांच है उसका एड्रेस डाल के अपना वो गूगल पे सर्च करोगे, वहाँ से आपकी ब्रांच का नंबर आ जाएगा, उस पर कॉल करके वहाँ से उनसे पता कर लोगे कि भाई आपकी इस ब्रांच में कितना बैलेंस मेंटेन करना होता है। और अगर गूगल पे नंबर नहीं मिलता या वहाँ से किसी तरीके से आप पता नहीं लगा पाते हो तो आप ब्रांच में चले जाओ, वहाँ पे उन लोगों से पूछ लो कि ये ब्रांच कौन सी है, सेमी अर्बन है कौन सी है और उसमें कितना बैलेंस मेंटेन करना होता है, तो ये वहाँ से आपको पता चल जाता है। अभी इसके बाद नॉन मेंटेनेंस चार्जेस भी होते हैं। यहाँ पे आपको सिक्स परसेंट ऑफ शॉर्टफॉल, मतलब कि देखो आपकी जो भी ब्रांच है, मेट्रो है, सेमी अर्बन है या रूरल है, उसमें आपको जो भी बैलेंस मेंटेन करना होता है, जैसे कि पाँच हज़ार मेंटेन करना है या दस हज़ार मेंटेन करना है, उससे जितना भी कम होगा उस पर छः परसेंट आपको यहाँ पे मंथली जो होगा, जितनी भी अमाउंट कम होगी उस पर छः परसेंट आपको यहाँ पे नॉन मेंटेनेंस के चार्जेस देने पड़ेंगे। और यहाँ पे आपको सिक्स हंड्रेड मैक्सिमम आपको जो नॉन मेंटेनेंस का चार्जेस है वो देना पड़ेगा, यानी कि छः सौ से ज़्यादा आपको नॉन मेंटेनेंस का चार्ज नहीं देना पड़ेगा। या तो छः सौ देना पड़ेगा या छः सौ से कम अगर आता है सिक्स परसेंट तो उतना आपको देना पड़ेगा। अब सेकंड पॉइंट यहाँ पे आ जाता है इंटरेस्ट रेट कि भाई आप अपने अकाउंट में बैलेंस रखोगे तो उस पर आपको एक साल के अंदर कितना इंटरेस्ट मिलेगा। देखो यहाँ पे अगर आप पचास लाख के नीचे रखते हो तो आपको थ्री परसेंट मिलेगा, और अगर आप पचास लाख से ऊपर बैलेंस रखते हो तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट यानी कि साढ़े तीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट पर एनम आपको यहाँ पे जो है वो मिलेगा। अब देखो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम पे ये इंटरेस्ट रेट है, ये कई बार थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जाता है। अब यहाँ पे थर्ड चीज़ आ जाती है fees एंड चार्जेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने लिखा हुआ है branch facility deposit and withdrawal transaction. इसमें क्या होता है देखो, जब आप अपना अकाउंट ओपन करा लेते हो तो आप ब्रांच में जाके कई बार पैसे डिपॉजिट भी करते हो, विड्रॉ भी करते हो, तो उसकी भी एक लिमिट होती है Savings account के अंदर कि भाई आप महीने में दो बार, तीन बार या चार बार, कितनी बार डिपॉजिट या विड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ पे वो मैंने लिखा हुआ है, आपको चार फ्री ट्रांजेक्शन पर मंथ मिल जाती है, मतलब क्या तो आप चार बार डिपॉजिट कर सकते हो और चार बार ही आप विड्रॉ कर सकते हो। और इसके ऊपर आप ट्रांजेक्शन करोगे, मान लो चार बार से ज़्यादा बार आपने पैसे विड्रॉ कर लिए, चार बार से ज़्यादा बार आपने जो पैसे हैं वो डिपॉजिट कर दिए, तो फिर आपके ऊपर जो यहाँ पे चार्जेस हैं वो लगते हैं। कितने लगते हैं आपको? एक सौ पचास रुपये पर ट्रांजैक्शन प्लस एप्लीकेबल टैक्सेस, यानी कि एक सौ पचास रुपये या फिर आपको यहाँ पे अठारह परसेंट जी एस टी के साथ में देना पड़ेगा। अब यहाँ पे डिपॉजिट और विड्रॉल की लिमिट भी है। देखो अभी हमने बात की थी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस की कि कितनी बार आप पैसे डिपॉजिट कर सकते हो या विड्रॉ कर सकते हो। अब बात हो रही है कितनी अमाउंट तक कर सकते हो एक महीने में आप डिपॉजिट और विड्रॉ। तो देखो यहाँ पे आपको एक महीने के अंदर फ्री लिमिट मिलती है दो लाख रुपए तक की, मतलब कि आप दो लाख रुपए डिपॉजिट भी कर सकते हो, दो लाख रुपए आप विड्रॉ भी कर सकते हो, इतने तक की लिमिट आपको फ्री मिलती है। इसके ऊपर आप एक महीने में मान लो आपने दो लाख रुपए निकाल लिए और आपको एक महीने के अंदर पैसे निकालने हैं तो आपको एक हज़ार रुपये पे पर पाँच रुपये देने पड़ेंगे और मिनिमम आपको एक सौ पचास रुपये का चार्ज लगेगा ही लगेगा। और सिंपल तरीके से समझते हैं, मान लो आपने एक महीने के अंदर दो लाख रुपए तो निकाल लिए ऑलरेडी और आपको एक लाख रुपए अभी और निकालने हैं ब्रांच में जाके, तो यहाँ पे आपको एक सौ पचास रुपये तो मिनिमम देना ही होता है, चाहे आप कितने भी निकाल लो। लेकिन अगर आप एक लाख रुपए निकाल रहे हो तो यहाँ पे आपको पाँच रुपये के हिसाब से पाँच सौ रुपये और एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। मान लो आप दस या बीस हज़ार रुपये निकाल रहे होते, वो एक सौ पचास से कम अमाउंट होती तो फिर भी आपको एक सौ पचास रुपये देना ही होता, लेकिन यहाँ पे एक सौ पचास से ज़्यादा अमाउंट होती है तो वो आपको पाँच रुपये पर थाउजेंड के हिसाब से देनी होगी। अब नेक्स्ट यहाँ पे एटीएम और डेबिट कार्ड के चार्जेस आ जाते हैं कि भाई जो आपको एटीएम कार्ड मिलेगा बैंक से उसके कितने चार्जेस होंगे। देखो पहले हम बात कर लेते हैं जो आपको बैंक से एटीएम मिलेगा उसके एक साल के कितने चार्ज होंगे। देखो यहाँ पे HDFC bank 20 से ज़्यादा डेबिट कार्ड ऑफर करता है, मुझे नहीं पता कि आपको कौन सा वाला मिलेगा या आप कौन सा वाला लेने वाले हो, तो उसमें सभी के चार्जेस अलग-अलग होते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे आपको इतना बता सकता हूँ कि HDFC bank में मिनिमम आपको two hundred rupees debit card के चार्जेस देने होते हैं और बाकी सभी कार्ड के इससे ज़्यादा भी हैं, एक हज़ार रुपये तक भी चार्जेस हैं। अब आप ये भी जानना चाहते हो कि कौन सा डेबिट कार्ड सही रहेगा या कौन सा आपको लेना चाहिए, तो उसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है अभी रिसेंटली, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप बाद में जाके वो वाला वीडियो भी देख लेना। लेकिन बाद में आप एटीएम यूज़ करोगे कहीं पे, जैसे किसी भी एटीएम में यूज़ करोगे तो उसके कितने चार्जेस होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पे फ्री ट्रांजैक्शन आपको मिल जाएंगी फाइव HDFC bank के एटीएम पे, यानी कि आपके HDFC bank का डेबिट कार्ड आपके पास है और HDFC का ही एटीएम है तो उसमें आपको एक महीने के अंदर पाँच फ्री ट्रांजैक्शन मिल जाएंगी। कैश निकालो चाहे बैलेंस चेक करो या आप कुछ भी करो। इसके अलावा आप मेट्रो सिटीज़ में और दूसरे अदर बैंक के एटीएम है तो आपको थ्री ट्रांजैक्शन फ्री मिल जाएंगी। अभी मेट्रो सिटीज़ कौन सी हैं, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलोर, इस तरह से जो बड़ी सिटीज़ हैं यहाँ पे आपको तीन फ्री ट्रांजैक्शन मिलेंगी HDFC के अलावा दूसरे बैंक्स में। अब यहाँ पे अगर नॉन मेट्रो सिटी है तो वहाँ पे आपको पांच ट्रांजैक्शन मिल जाएंगी दूसरे बैंक के एटीएम पे भी। अब अगर आप वो वाली जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट कर लेते हो अपनी फ्री वाली, उसके बाद फिर आपका चार्ज लगने लगता है। कितना लगता है, देखो यहाँ पे आपका कैश विड्रॉ पे twenty one rupees plus GST, यहाँ पे ट्वेंटी वन पे eighteen percent G S T add कर लेना, जितना भी होगा उतना आपका जो चार्ज है वो बाद में लगेगा फ्री ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के बाद। और अगर आप बैलेंस वगैरह चेक करते हो तो एट पॉइंट फाइव रुपीज़ आपका जो चार्ज है वो यहाँ पे लगेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे चेक बुक का कि भाई देखो जब आप अपना अकाउंट ओपन कराओगे तो आपको एक चेक बुक मिलेगी। होता क्या है कि जब आप अपना HDFC bank में अकाउंट ओपन कराते हो तो कई सारी जगह पे आपको इमीडिएटली एक किट दे देता है बैंक, जिसमें क्या होता है कि आपको पाँच छः पेजों की चेक बुक मिलती है कि आपको अर्जेंटली किसी को चेक देना है तो आप उस चेक बुक को भी दे सकते हो। लेकिन इसके अलावा आपको एक साल के लिए 25 चेक की एक बुक मिलती है HDFC bank में, जो आप अकाउंट ओपन कराओगे तो नेट बैंकिंग से आप खुद भी रिक्वेस्ट कर सकते हो चेकबुक के लिए, नहीं तो अगर ब्रांच में अकाउंट ओपन करवा रहे हो तो उनको ही बोल दोगे कि चेकबुक चाहिए, तो वो आपकी ये 25 चेक की बुक इशू करा के दे देंगे। एक साल के लिए आपको 25 चेक की बुक फ्री मिलती है। और उसको अगर आप यूज़ कर लेते हो, मान लो आपने वो सारे 25 चेक यूज़ कर लिए, आपको और चेक्स चाहिए तो उसके लिए फिर आपको रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी। वही या तो आप mobile banking app, net banking या ब्रांच में जाके भी उनको बोलोगे चेकबुक चाहिए, लेकिन उसके लिए आपको और एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ता है। कितना? आपको 25 चेक की बुक और लेनी है तो आपको 100 रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे उस चेक बुक के लिए, जो कि आपके अकाउंट से कट जाएंगे, स्टेटमेंट में आपको दिखेंगे। अब सिक्स नंबर पे मैंने एक इंटरेस्टिंग चीज़ लिखी हुई है, number of branches and ATMs. देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि भाई किस बैंक में कितनी ब्रांचेज आपको मिलते हैं, कितने एटीएम्स मिलते हैं। तो HDFC bank के करंटली जिस टाइम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे 7,945 ब्रांचेज हैं और 20,000 के अबव एटीएम्स हैं पूरे इंडिया के अंदर। तो काफ़ी सारे एटीएम्स और ब्रांच भी काफ़ी सारी हैं, जिससे कि आपको ईजिली एटीएम भी मिल जाएगा HDFC bank का, अगर हम कंपेयर करें और छोटे दूसरे बैंकों से, प्राइवेट बैंक से अगर मैं कंपेयर करूं। अब देखो सेवन नंबर पे मैंने एक और चीज़ लिखी हुई है, मोबाइल ऐप की रेटिंग। HDFC bank की जो मोबाइल बैंकिंग ऐप है उस पर वन मिलियन प्लस रिव्यूज़ हैं, 3.7 स्टार रेटिंग है, 50 मिलियन प्लस डाउनलोड है। अब ये 3.7 स्टार रेटिंग थोड़ी कम है, मैं बताता हूँ क्यों है। HDFC bank की अगर जो आप ऐप देखोगे, अगर उसके कंपैरिजन में जैसे कि ICICI bank है, वहाँ पे आपको थोड़ी सी अपडेटेड ऐप मिलती है, जो HDFC bank की मोबाइल बैंकिंग ऐप है। काफ़ी सारी चीज़ें उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट है वो मनी ट्रांसफ़र या बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन वो ऐप यूज़ करने में थोड़ा सा आउटडेटेड लगती है, जिसकी वजह से इसकी यहाँ पे थोड़ी रेटिंग कम है। बाकी इंपॉर्टेंट काम आपके उससे सारे हो जाते हैं। अब सारी चीज़ों के बारे में हमने बात कर ली है, अब एंड में आ जाते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पे कि क्या आपको यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन कराना चाहिए या नहीं, कस्टमर सर्विस कैसी है, इन सब के बारे में। HDFC bank एक प्राइवेट बैंक है, मैं खुद HDFC bank में मेरा अकाउंट है, चार साल से मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे ना देखो सर्विस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो भी बनाया था जहाँ पे मैंने कंपेयर किया था SBI से HDFC bank को, तो वहाँ पे भी मैंने बताया था कि HDFC bank में सर्विस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है क्योंकि एक प्राइवेट बैंक है तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी आपको सर्विस मिलती है। लेकिन यहाँ पे आपको चार्जेस थोड़े से ज़्यादा पे करने पड़ते हैं। तो अगर देखो आपको अच्छी सर्विस चाहिए यहाँ पे वो आपको मिल जाएगी, लेकिन इसमें चार्जेस थोड़े ज़्यादा हैं और आपको बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है। अब जैसे कि मैंने ब्रांचेस के अकॉर्डिंग बताया, कहीं पे दस हज़ार, कहीं पे पाँच हज़ार रुपये, कहीं पे ढाई हज़ार रुपये, आपको इसके अकॉर्डिंग बैलेंस मेंटेन करना होता है। अगर आपको बैलेंस मेंटेन करने में कोई दिक्कत नहीं है, चार्जेस से कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छी फैसिलिटी चाहिए तो HDFC bank आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप अपना अकाउंट ओपन करवाओगे, कुछ टाइम बाद ये लोग आपको personal loan, car loan, debit card, EMI, pre approve credit card, इस तरीके की चीज़ें ऑफर करने लगते हैं और कुछ टाइम बाद ही आपको रिलेशनशिप मैनेजर तक भी प्रोवाइड करते हैं, जिससे होता क्या है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, आपको कुछ जानना भी है तो आप कस्टमर केयर को कॉल नहीं लगाओगे, सीधा अपने आरएम को कॉल लगाओगे, उससे पूछोगे। कोई भी प्रॉब्लम होती है, किसी भी चीज़ के बारे में आपको जानना है तो आप वहाँ पे सीधा कॉल कर सकते हो। ये फैसिलिटी दूसरे बैंक्स में भी मिलती है, लेकिन यहाँ पे भी आपको मिलती है। तो अच्छी सर्विस और फैसिलिटी आपको चाहिए तो ये बैंक आपके लिए एक बहुत अच्छा बैंक है। और अगर आपको यहाँ पे चार्जेस ज़्यादा लगते हैं या आपको बैलेंस जो मेंटेन है वो नहीं आप कर पाओगे, तो आप किसी गवर्नमेंट बैंक की तरफ भी जा सकते हो, जैसे कि SBI। उसके बारे में मैंने इन दोनों का कंपैरिजन वीडियो भी बना रखा है। होपफुली आपको ये वीडियो यहाँ पे अच्छा लगा होगा, चीज़ें समझ में आई होंगी, ईजी तरीके से मैंने बताने की कोशिश करी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना इस तरह के और वीडियोस ईजी तरीके से देखने के लिए। और आप चाहो तो भाई मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय.